नमस्कार मित्रों, एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने NavamshaSplSootra के साथ, जिसके लिए आज हम जानेंगे कि क्या हम अपने प्रारब्ध को बदल सकते हैं, क्या उसमें कोई परिवर्तन आ सकता है या आता है। तो कैसे देखें कि कौन सा ग्रह हमारे जीवन में थोड़े से प्रयास करके शुभ कर सकता है, कुछ परिवर्तन ला सकता है या लाएगा। तो आज की चर्चा का विषय, क्या हम अपने प्रारब्ध में कुछ परिवर्तन कर सकते हैं और वो भी नवांश द्वारा कैसे देखें। साथ ही सबसे पहले मैं आपके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए आई हूँ। आ, मित्रों, मुझे आ, पता लगा कि मुझसे कुछ शिकायत है कि मैं प्रश्नों के उत्तर नहीं देती। आ, मैंने आपको बोला था कि मेरे घर में कुछ मिस हैपनिंग्स हो गई है। रिसेंटली मेरी बड़ी सिस्टर की डेथ हुई थी, जिसके कारण से मैं वीडियो बनाने के बाद आपसे बात नहीं कर पाई। मेरा सारा समय वहीं व्यतीत हुआ अपनी सिस्टर के घर में। पारिवारिक समस्याएं ऐसी आ जाती हैं, तो उसके लिए क्षमा चाहती हूँ कि मैं आपको उत्तर नहीं दे पाई। पर आज की जो मेरी चर्चा रहेगी उसमें सबसे पहले आपके प्रश्नों के उत्तर ही दिए जाएंगे। उसके बाद आपको ये बताऊंगी कि हम अपने प्रारब्ध में किस प्रकार से थोड़े से प्रयासों से परिवर्तन ला सकते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले आपके प्रश्न। एक प्रश्न है, if the fourth lord is placed in ninth, what does it means? यानी चौथे घर का स्वामी नवम भाव में जाए तो उसका क्या अर्थ है। और इनका कहने का मतलब है कि like I have Mithun Navamsha and my Budha is placed with moon in ninth and sun is in third house. अगर आपका मिथुन लगन का स्वामी नवम भाव में गया है, नवांशा का लग्नेश नाइन्थ हाउस में गया है, तो आप अपने वैवाहिक धर्म कर्म को निभाने के लिए धर्म का सहारा लेते हैं, कर्तव्यों को निभाने के लिए, धर्म के अनुसार विवाह को निभाने के लिए बुद्धि का इस्तेमाल भी करते हैं और मानसिकता भी अच्छी है, क्योंकि चंद्रमा भी है, परिवार भी वहां चला गया। थर्ड लॉर्ड सॉरी यहाँ पे लिखा है आपने मिथुन नवांशा एंड बुध विद मून, बुध चंद्रमा के साथ नवम भाव में, यानी तीस दूस, पहले और दूसरे भाव का स्वामी वहां चला गया। तो आप धर्म कर्म करने के लिए परिवार का भी सहारा लेते हैं, कर्तव्यों को निभाने के लिए, धर्म निभाने के लिए, और धर्म के अनुसार कार्य करते हैं। तो आप अपने कर्तव्य निभा रहे हैं। अब ये मिथुन लगन डी वन में कौन है वो मैंने अलग से आपको समझाया था, NadiNavamsha से भी, पराशर से भी, किंतु विवाह के संबंध में ये आपसे कर्तव्यों का निर्वाह शुभता से, शुभ मानसिकता से करवाता है। दूसरा प्रश्न है, अगर नवांश कुंडली में फोर्थ हाउस में वृश्चिक राशि का मंगल हो तो क्या होगा? चौथे घर का स्वामी चौथे भाव में, चाहे वह वृश्चिक का ही है, यानी आप अपने सुख के भाव में स्वयं बैठे हैं। मंगल प्रयासों का कारक है, वह कार्य करता है। आप मानसिक रूप से अपने सुख के लिए अपने मन में ही रखते हैं, मानसिक लड़ाई लड़ते हैं, अपने मन में ही रखना चाहते हैं कि मुझे सुख कैसे मिल रहा है। आप किसी को बताते नहीं होंगे। चौथे भाव का स्वामी मंगल वृश्चिक राशि का यदि चतुर्थ भाव में हो, ऐसा व्यक्ति अपने सुख के बारे में बात करना पसंद नहीं करता। उसे सुख कहाँ से प्राप्त हो रहा है या माता उसकी किस प्रकार से उसके सुख का ख्याल रखती आई है, माता के बारे में भी, अपने सुख के बारे में भी वो कभी बात करना नहीं चाहेगा, लेकिन मन उसका इस बारे में मानसिक रूप से वो अपने मन में रख के सोचेगा, मन ही मन मुझे क्या करना चाहिए अपने सुख के लिए और अपने कर्म के लिए भी, क्योंकि दशम भाव पर सीधी दृष्टि है। और ये मंगल काल पुरुष में यहाँ पे नीच का भी होता है और दिग्बल में भी जीरो होता है, तो वो अपने सुख की कामना, अपने सुख के बारे में किए गए प्रयासों को भी अपने मन में रखता है। अगला क्वेश्चन है, क्या नवांश में भी ग्रहों की नीच भंग की स्थिति को काउंट किया जाएगा? बिल्कुल, नीच भंग की स्थिति काउंट होती है। और उन्होंने कहा मेरा मानना है गुरु नवांश में नीच के हैं किंतु शनि उच्च के, अगर नवांश में हो तो क्या गुरु का नीचता भंग नवांश में भी माना जाएगा? बिल्कुल नहीं।
शनि उच्च के होकर गुरु को नहीं दृष्ट करेंगे, चाहे वो मकर राशि में गुरु हो और शनि तुला में उच्च का होता है, तुला से शनि गुरु को दृष्ट नहीं करेगा, ना ही गुरु शनि को दृष्ट करेगा, तो ये नीच भंग राजयोग नहीं होगा, ये नीच भंग का योग नहीं है। एक और बात आपको बता दूं, नवांश में नीच के ग्रह विवाहिक स्तर पर उचित नहीं माने जा सकते, क्योंकि नीच का ग्रह हम्बलनेस देता है आपको, अन्य रूप से भौतिक रूप से आपको व्यवहारिक रूप में अच्छे फल दे सकता है, किंतु इन रिलेशन में जो भी जिस भाव में भी वह नीच के होंगे और जिस राशि के स्वामी के अनुसार उसका राशि स्वामी भी पीड़ित होगा, उन रिश्तों में नवांशा में आपको पीड़ा प्राप्त होगी। गुरु नवांश में यदि नीच के हैं तो गुरु कारक है विवाहिक कार्यों में और संतान के कार्यों में शुभता का, परिवार को बनाए रखने का, किंतु इनमें से किसी ना किसी रिश्ते में खटास अवश्य देगा, क्योंकि गुरु नीच का है और वो अपना रिश्तों में डेबिलिटेशन देगा शनि के अनुसार कि शनि कहाँ किस स्थिति में बैठा है। ऐसे ही अन्य ग्रहों की नीचता का मैं बहुत जल्द आपके लिए ये लेके आऊंगी। अभी के लिए मैं आपको बता दूं, नवांश में नीच के ग्रह विवाहिक संबंधों में संबंधित ग्रह जिस भाव से संबंध बनाएगा, जिस राशि में नीच का होगा, वहां से संबंधित रिश्तों में खटास देगा। इनका एक और प्रश्न है कि यदि लग्न कुंडली में कोई ग्रह नीच होकर विपरीत राजयोग बना रहा है, लगन कुंडली में अगर कोई ग्रह बैठ के नीच भंग में विपरीत राजयोग नहीं बना सकता, इसलिए आप बर्थ डिटेल पहले दीजिए, तभी आप इस प्रश्न को भी अच्छे से रख पाएंगे, क्योंकि विपरीत राजयोग छह आठ बारह के ग्रह बनाते हैं और वो लगन में बैठे हो तो विपरीत राजयोग नहीं होता। अब उनका आगे है कि तू उस नीच के ग्रह को नीच भंग मिल जाए तब क्या वो विपरीत राजयोग देगा? तो सबसे पहले वो विपरीत राजयोग में नहीं कहलाएगा। मकर लगन में लग्न में गुरु राजयोग देता है, किंतु यदि शनि भी साथ में हो तो क्या गुरु राजयोग दे पाएगा? ये राजयोग आपको किस वे में देगा?
विपरीत राजयोग विपरीत परिस्थितियों में ही राजयोग देते हैं और गुरु और शनि नवांश में यदि नीच के हैं तो वो शनि अलगाव का, अकेलेपन का साथी है। गुरु शनि के समान चलेगा। गुरु साधना आध्यात्मिकता को बढ़ाता है और जब दो ग्रह लोनली प्लैनेट ऐसे मिल जाएं तो वैवाहिक संबंधों में अलगाव दे सकते हैं आध्यात्मिकता के कारण या किसी अन्य कारण से विवाह में आपको सब कुछ प्राप्त होते हुए भी संबंधों में नीरसता अवश्य आएगी। अब एक और प्रश्न कि अगर डी नाइन का लग्ना लॉर्ड, सेवंथ लॉर्ड दोनों डेबिलिटेटेड होकर लगन को देखें तो क्या फल देंगे? उन्होंने जो प्रश्न किया है वह केवल एक परिस्थिति में ही हो सकता है, कन्या लगन में, क्योंकि कन्या राशि नीच की होती है मीन राशि में और सप्तमेश नीच होता है मकर में। वो लगन को नवम दृष्टि से देखेगा और बुध नीच का होकर सप्तम दृष्टि से। यहां पर फिर वही बात, आप अन्य संबंधों में देखें, डी वन में बुध कहाँ का स्वामी होकर डी नाइन में नीच का हुआ है, वो वहां पर वाणी में किसी प्रकार का आपको कड़वाहट या विपरीत भाषा देकर, कड़वी भाषा देकर या अन्य प्रकार से रिश्तों में खटास अवश्य देगा नवांशा के लिए। नवांशा में न, जो नीच ग्रह है रिश्तों के लिए अच्छे नहीं है। आप कितना भी हम्बल हो जाए, लेकिन चतुर्थेश पंचम में जाके नीच का हो गया तो सुख संतान के पास चला गया। अब संतान से वो किस प्रकार से हम्बल होकर अपने सुख को प्राप्त करेगा, यानी आपको संतान के पास जाना पड़ रहा है, उसके आगे हम्बल होना पड़ रहा है। ऐसे ही कन्या राशि के लिए बुध यदि नीच का है और दो नीच के ग्रह लगन को देख रहे हैं तो आपको कितना झुकना पड़ेगा, आपकी वाणी कितनी झुकेगी, आप कितने हम्बल हो जाएंगे और किस लेवल के होकर आप अपने कर्म से भी दशम से दशम में होंगे, तो व्यापारिक बुद्धि आपकी किस प्रकार से प्रपंच करके अपने कर्म को आगे बढ़ाएगी।
इनका प्रश्न था, क्या नवांश में भी ग्रहों का नीच भंग की स्थिति को काउंट किया जाएगा? इसका उत्तर मैं दे चुकी हूं। जो गुरु नवांश में नीच के हैं किंतु शनि उच्च के हैं, इसका भी आंसर मिल गया आपको, क्योंकि शनि तुला में उच्च का होगा तो वो गुरु को नहीं देखेगा। हालांकि शनि से गुरु केंद्र में होगा, लेकिन लगन से केंद्र में नहीं होने से उसका नीच भंग नहीं माना जाएगा। आप अन्य ग्रहों से देखें क्या वो नीच भंग में है, तभी वह कार्य करेगा। अब आगे आपके प्रश्नों के साथ ही मैं आपको ये भी समझा रही हूं कि नवांश के द्वारा KYA PRARABDH को बदला जा सकता है। तो पहले मैं व्यूवर्स चार्ट का क्वेरी लेती हूं कि कुंभ लगन का नवांश है, नवांश के फर्स्ट हाउस में चंद्रमा है, नवांश के अष्टम भाव का स्वामी बुध नीच का होकर सेकंड हाउस में है और अष्टम भाव पर राहु की दृष्टि है, गुरु की दृष्टि है और अष्टम भाव के स्वामी बुध पर केतु की दृष्टि है। वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा? सबसे पहले आपको ये बता दूं, राहु की दृष्टि अपने स्वामी के अनुसार ले, ना कि हमेशा वो ले जो नवम और पंचम की आप लोग मानते हैं। मैं कहीं भी ये नहीं मानती कि राहु या केतु की नौ पांच की दृष्टि है या चार आठ की दृष्टि है। मैं राहु केतु की दृष्टियों को उनके स्वामी के अनुसार देखती हूँ। नवांश में जैसे राहु शनि की राशि में बैठा है तो उसकी तीन ग्यारह की दृष्टि आप देख सकते हैं, अदरवाइज आप केवल सातवीं दृष्टि ही देखें। केतु की चंद्रमा की राशि में है तो केवल सातवीं दृष्टि है, उसकी बुध पर दृष्टि मैं नहीं मानूंगी। अब अष्टम भाव पर बुध की दृष्टि है और गुरु की दृष्टि है, दो शुभ ग्रहों की दृष्टि आ गई। यहां बुध अष्टमेश भी है, अष्टम भाव पर अष्टमेश की दृष्टि शुभ दृष्टि और साथ ही गुरु की शुभ दृष्टि आपके मांगल्य भाव की वृद्धि करती है, आपके विवाह की आयु को, मांगल्य को लंबा करती है, आपको सुहागन रखती है। अगर ये स्त्री चार्ट है तो स्त्री को सुहागन रखती है, अगर ये पुरुष चार्ट है तो वो पुरुष को सुहागन रखती है, यानी पुरुष की भी आयु, विवाह की आयु मृत्यु पर्यंत तक वो विवाहित होगा।
उसके विवाह में कोई खलल नहीं आएगा। ऐसे ही स्त्री का भी माना जाएगा। आपका मांगल्य भाव का अर्थ है शादी की उम्र लंबी है, अर्थात आप अपने मृत्यु पर्यंत तक सुहाग आपका बना रहेगा। यानी जिस किसी की भी मृत्यु होती है दूसरे का सुहाग बना रहता है, और जो जाता है उसका सुहाग, यानी वो पहले जाएगा तभी उसका सुहाग बना रहेगा। तो उसका अर्थ एक ये भी है। यहाँ बुध नीच राशि का होकर यदि सेकंड हाउस में है तो वह अपनी वाणी को स्मार्टली लेकिन मन मर्जी की रखता है, क्योंकि बुध पर किसी अन्य ग्रह की दृष्टि नहीं है, तो वैवाहिक जीवन शुभ रहेगा। लेकिन ये बुध मनमानी की वाणी बोलकर कभी-कभी रिश्तों में, पारिवारिक रिश्तों में वाणी के कारण उतार चढ़ाव हो सकता है, क्योंकि वो अष्टमेश है तो दबी हुई जबान भी हो सकती है। बुद्धि ऐसी जो दबी हुई जबान से द्विअर्थी बातें कर जाए, जिसके अर्थ कहा कुछ जाए समझा कुछ जाए, तो वाणी पर आपको अपने कंट्रोल रख कर कार्य करने हैं। अब हमारा आज का जो एपिसोड है, क्या नवांश के द्वारा प्रारब्ध बदला जा सकता है, तो इसके लिए हम, मैं आपको एक सूत्र बता रही हूँ। हम सब जानते हैं नवांश हो या कोई भी हो, 1 4 7 10 राशियां जो चर राशियां हैं वह देव राशियां नवांश की कही गई हैं। नवांश में उन राशियों को देव नवांश राशि माना गया है, जो हम अष्टकूट मिलान में भी देखते हैं कि देव नर राक्षस, हम इनको काउंट करते हैं अष्टकूट मिलान में। हमारी स्थिर राशियां नर राशियां कही गई हैं, मनुष्य यानी नवांश में जो राशियां हैं स्थिर राशियां, उनमें बैठा ग्रह नर नवांश में ग्रह माना जाएगा। और द्विस्वभाव राशियां, इनको राक्षस माना गया है। देव, नर, राक्षस, चर, स्थिर और द्विस्वभाव राशियां। अब इन राशियों में बैठे ग्रह नवांश में वो ग्रह कहे जाएंगे जो देव राशि में है, नर राशि में है या राक्षस राशि में है। यदि चर राशि में बैठे हैं तो वो देव राशि में बैठे हैं, नर नवांश में बैठे हैं यानी स्थिर राशि में बैठे हैं तो वो नर नवांश में कहे जाएंगे। और द्विस्वभाव राशि में बैठे ग्रहों को राक्षस नवांश की राशि में कहा जाएगा। इनमें बैठे ग्रहों की प्रवृत्ति भी इसी समान मानी गई है कि देव राक्षस में बैठे ग्रह देवतुल्य स्वभाव बताते हैं। जैसे हम इस नवांश में देखें तो यहाँ पे चर राशि 1 4 7 10 में कोई ग्रह नहीं बैठा, लेकिन नवांश में हम देखें तो केतु, शनि और राहु चर नवांश में <coughs> सॉरी, तो ये देव नवांश में हो गए। देव नवांश में बैठे ग्रहों को अदृढ़ राशियां कहा जाता है। अदृढ़ राशियां देव नवांश की राशियां। नर नवांश में स्थिर राशि में देखें चंद्रमा, गुरु और मंगल है, इन्हें दृढ़ राशियां कहा गया है। नर राशियां, स्थिर राशियां जिन्हें दृढ़ता, स्थिरता यानी ये ग्रह स्थिरता देते हैं। और 3 6 9 12 भाव में बैठे ग्रह देखें तो शुक्र और सूर्य और बुध यहाँ राक्षस नवांश में है, जो दृढ़ और अदृढ़ दोनों को बताते हैं। यानी ऐसे मनुष्य जिनके ये ग्रह हैं, उन ग्रहों की दशा में व्यक्ति कभी देवता समान बातें करता है, देवतुल्य बातें करता है, शुभ बातें करता है, शुभ व्यवहार करता है, व्यवहारिक रूप से अच्छा होता है, और कभी-कभी उसमें अदृढ़ता या राक्षस के गुण भी आ सकते हैं, अविवेक भी उसमें जागृत हो सकता है। अब हम अपने प्रारब्ध को किस नवांश से बदल सकते हैं? जो अदृढ़ देवतुल्य राशियां हैं, चर राशि में बैठे ग्रहों को देखें, उन ग्रहों के द्वारा शासित राशियां, जैसे यहाँ शनि तुला राशि में है, शनि की महादशा भी चल रही है, तो शनि के स्वामी शुक्र और उनके स्वामी इष्ट महादेव, शनि के भी इष्ट महादेव, शुक्र के भी इष्ट महादेव हैं, और मां लक्ष्मी की पूजा, इनसे आप अपनी पूजा करके शनि द्वारा जो आपको अशुभता प्राप्त होगी उसको आप शुभता में बदल सकते हैं।
ये आप अपने प्रारब्ध में थोड़ा सा शुभता ला सकते हैं, चेंज ला सकते हैं। जो भी ग्रह जैसे राहु है, केतु है, आप इनके स्वामियों को देखें और उनसे संबंधित ग्रह के इष्ट देव की पूजा करें। राहु है, चर नवांश में है, तो आप माँ दुर्गा की पूजा करें, माँ काली की पूजा करें, क्योंकि शनि देव माँ काली के भक्त है। माँ काली की पूजा राहु के अनुसार माँ दुर्गा और उनके स्वामी के अनुसार माँ काली, इनकी आराधना से आप अपने प्रारब्ध में शुभता ला सकते हैं। ऐसे ही केतु के लिए चंद्रमा, चंद्रमा रानी है और माता है, तो माता की पूजा और केतु के लिए आप दिल से अपने माता समान व्यक्तियों की पूजा, साथ ही कुत्ते के लिए, डॉग्स के लिए खाना फीड देना, उनकी सेवा करना, इससे आपको अपने उन दुखों से छुटकारा मिलेगा, वो दुख कम होंगे जो आपको इन ग्रहों के कारण मिल रहे हैं। स्थिर राशि में बैठे ग्रहों के प्रारब्ध को बदला नहीं जा सकता, चाहे डी वन में वो चर राशि में हो, चाहे द्विस्वभाव में हो, लेकिन अगर चर राशि का स्वामी नवांश में स्थिर राशि में गया तो वह अपनी मानसिकता को बदलता नहीं है। उसकी मानसिकता एक स्थिरता लाती है, एक मनुष्य के समान उसमें हठीपन ले आती है। और कुंभ राशि है तो कुएं के जो कहते हैं घड़े के पानी के अंदर बैठा मानसिकता है कि जिसे घड़े के बाहर का पानी अपने ऊपर ही गिरता दिखता है या अपने लिए ही दिखता है, किसी और का दुख दिखाई नहीं दे, या सिक्स लॉर्ड होके यहाँ बैठ गया तो वो उसके समान मानसिक रोगी या इनमें चंद्रमा की पीड़ा, मन को दुखना हो सकता है, यानी मानसिकता में ये बदलाव नहीं लाएंगे। ऐसे ही जुपिटर और मंगल भी स्थिर राशि में है तो इनके कारकत्वों में आप बदलाव नहीं कर सकते। आप पूजा पाठ कर ले, बहुत अधिक पूजा पाठ से आपको एक बूंद शायद कुछ फल मिल जाए, लेकिन द्विस्वभाव राशियों में जैसे बुध है, शुक्र है, सूर्य है, तो इनमें प्रयास अधिक करना पड़ेगा।
चर राशियों के नवांश में बैठे ग्रह कम प्रयास से आपको शुभता देते हैं। स्थिर में बहुत अत्यधिक प्रयास करना पड़ता है अपने प्रारब्ध में थोड़ा सा शुभता लाने के लिए, और दृढ़ अदृढ़ में प्रयास थोड़े अधिक करने पड़ते हैं, चर से अधिक और स्थिर से कम। एक और व्यूवर्स चार्ट ले रही हूं, यहां भी देखें चर राशि मकर राशि का बुध है जो यहाँ भी चर में है और बुध की ही महादशा है। तो श्री विष्णु हरि उनकी पूजा आराधना से उनके आपको कष्टों से मुक्ति तभी मिल पाएगी, आप अपनी बात को अच्छे से तभी रख पाएंगे जब आप श्री विष्णु की पूजा करेंगे। तो मित्रों आज के लिए इतना ही। यहाँ सूर्य, मंगल, राहु, केतु, बुध चार ग्रह बैठे हैं चर नवांश में, तो ये सभी देवतुल्य हैं। आप इनसे संबंधित देवताओं की पूजा करके अपने सुखों में बढ़ोतरी कर सकते हैं। यदि इससे संबंधित कोई सवाल हो या आपके अभी भी कुछ सवाल रह गए हो तो मैं अवश्य उन्हें देखकर पूरा करने का प्रयास करूंगी और आपके प्रश्नों का फिर से इंतजार रहेगा। मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ। आप सभी के लिए रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहन भाई का प्यार बना रहे, इसी शुभकामना के साथ आज के लिए नमस्कार। Thank you so much.